हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं आपका दोस्त सुमित राव। दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे सीलिंग फैन पे। जी हाँ दोस्तों, सीलिंग फैन में एक प्रॉब्लम होती है दोस्तों, स्पीड का कम आना। ये प्रॉब्लम अक्सर तब देखी जाती है जब सीलिंग फैन को हम वाइंडिंग करने के बाद ये प्रॉब्लम होती है, या उसको हम कुछ बैरिंग वगैरह बदलते हैं या उसमें कुछ भी रिपेयरिंग का कुछ भी काम करते हैं तो उसके बाद ये प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। अक्सर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कई बार कि ये प्रॉब्लम आखिर क्या है। सीलिंग फैन की हमने वाइंडिंग भी अच्छे से की है, डाटा भी अच्छे से लगाया है, कैपेसिटर भी हमने अच्छी क्वालिटी का उसमें लगाया है, कैपेसिटर भी ठीक है, फिर भी उसकी स्पीड प्रॉपर नहीं आ रही है। उसकी ब्लेड भी हमने चेक कर ली है, फिर भी उसकी स्पीड अच्छे से नहीं आ रही है। तो कहीं ना कहीं हम कोई ना कोई गलती करते हैं। तो वो सबसे बड़ी जो गलती है दोस्तों, उसी के बारे में ये वीडियो है। दोस्तों पंखे के अंदर वाइंडिंग के बाद स्पीड का कम आना ये कारण है, देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, ओके, मेरे पास ये सीलिंग फैन है और आप इसका जो है रोटर एंड स्टेटर देख सकते हैं। तो ये बाहर का जो है क्या है, ये रोटर है, अंदर का वाइंडिंग वाला है स्टेटर। अब इसका आप देख सकते हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ से लेकर के यहाँ तक का ये जो है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का जो ये हिस्सा देख रहे हैं, ओके, ये रोटर का है, ओके। और इस स्टेटर का हिस्सा आप देख सकते हैं कि ऊपर उठा हुआ है इससे। ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं, ठीक है, ये इसके ये इसके बराबर होना चाहिए, ठीक है। जितना रोटर होता है उतना ही पंखे का स्टेटर होता है, तो उसके बीचों बीच ये होना चाहिए, ठीक है। तो क्या होगा अगर ये ऊपर रहे या नीचे रहे तो स्पीड कम हो जाएगी। स्पीड कम क्यों हो जाएगी? क्योंकि मैग्नेट फील्ड अच्छा नहीं बनेगा और आर पी एम कम होने ही होने हैं। तो जितना बीचों बीच रहेगा उतने अच्छे आर पी एम होंगे। अगर बीचों बीच रहेंगे तो कंप्लीट आर पी एम आपको मिलते हैं। अगर ये ऊपर चला जाता है या नीचे घुसड़ जाता है, इससे टहल जाता है, ठीक है, तो क्या होगा, इसके बीच में नहीं रहता तो आर पी एम कम होने ही होने हैं। तो अब आप इस पंखे को देख सकते हैं, इसके अंदर जो है ऊपर की तरफ उठा हुआ है, तो कैसे इसको एडजस्ट करें। देखिए इसको एडजस्ट करने का तरीका यही है कि आ, इसके अंदर अगर कोई छल्ला लगाया है तो उसको हटा सकते हैं, ओके, या इस पे हम चोट मार के इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो इस पे हम चोट मारेंगे तो इसको क्या करेंगे, एडजस्ट कर हो जाएगा ये, अंदर की तरफ हम चोट मारेंगे तो आप देख सकते हैं। अब आप एक चीज़ और देखेंगे कि बहुत ज़्यादा अंदर घुस गया, देखिए यहाँ से, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा अंदर घुस गया है। तो हमको क्या करना होगा, अगर ये टाइट है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर बैरिंग में ही फिट बैठ रहा है, टाइट है जब, तो हम इसे हथौड़ी से एडजस्ट कर देंगे बीचों बीच। अगर ये बहुत ज़्यादा लूज़ है तो हमको कैसे एडजस्ट करना होगा, अगर लूज़ होगा तो क्या होगा, ये नीचे भी हो सकता है, ऊपर भी हो सकता है। तो इसमें हम जो है छल्ला लगा करके इसको एडजस्ट करेंगे। जैसे नीचे का बैरिंग है ठीक है। तो इस पर हम छल्ला लगा सकते हैं। अब जैसे ये अंदर की तरफ बहुत ज़्यादा बैठ गया है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे कि एक छल्ला इसके अंदर की साइड लगा देंगे इसको निकाल करके। ओके, हम इसको जैसे हथौड़ी से निकाल लेते हैं। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है, यहाँ पे बैरिंग लगा होता है। तो जो छल्ला लगाना है आपको कहाँ पे लगाना है, यहाँ पे लगाना है छल्ला। तो जब आप छल्ला डालेंगे तो क्या होगा, ये ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा। ओके, और इस तरह से आपको इसको एडजस्ट करना है कि इसके बीचों बीच रहे। अब ऊपर का तो हो गया छल्ला डालने के बाद, मान लीजिए हम इसमें छल्ला लगा देंगे। तो दोस्तों मेरे हाथ में देख सकते हैं एक छल्ला है, तो इस प्रकार का एक छल्ला ले सकते हैं आप और इसके अंदर आप डाल सकते हैं, ठीक है। और इसको डाल के जो है इसके अंदर फिर इसको फिट कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ से क्या होगा कि ये ये छल्ला अगर इसमें लग जाता है तो ये ज़्यादा नीचे की तरफ नहीं जाएगा। अब इसको हम हथौड़ी से जो है एडजस्ट यहाँ पे इसको कर देते हैं बिल्कुल इसके बीचों बीच। ओके, ठीक है दोस्तों, हमको जो है इसके बीचों बीच इसको रखना है परफेक्ट। अगर ऐसा नीचे होता है ये लूज रहता है, ठीक है, और क्या होता है कि नीचे की तरफ ही ये जाता है इसमें, तो इसमें भी हम एक छल्ला डाल देंगे। तो इसमें भी जो है हम नीचे की तरफ एक छल्ला लगा देंगे इसके साइज का, जिससे नीचे की तरफ ना जाए। तो इसको मतलब क्या करना है हमको, बिल्कुल ना फिक्स करना है। और जब ये फिक्स हो जाएगा, इसके बीचों बीच आ जाएगा, तो क्या होगा, इसकी कंप्लीट हमको जो है स्पीड मिलेगी, प्रॉपर स्पीड हमको इसकी जो है मिलेगी इस फैन की। ओके, तो यही मेन कारण होता है, ज़्यादातर पंखों में देखा जाता है कि उसके रोटर स्टेटर जो है वो मिलते नहीं है। ओके, मैं फिर एक बार दोबारा से आपको समझाना चाहता हूँ इसको निकाल करके। तो दोस्तों मेरे पास ये है स्टेटर, ओके, एंड ये है रोटर। तो आप जो इसका अंदर का जो हिस्सा देखेंगे, ठीक है, जो बीच बीच का हिस्सा है, ये ये जो बाहर का हिस्सा है, ये अंदर की तरफ आप देखिए यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे आप देखिए कि जो अंदर का हिस्सा है ये ये मेन है। ओके, ये जो है ये सेट करने के लिए है, ऊपर नीचे का जो हिस्सा है ये, तो इसका ये जो मेन हिस्सा है इसके बीचों बीच ये रहना चाहिए, ये पत्तियाँ जो हैं ये रहनी चाहिए, ठीक है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं अच्छे से, ठीक से देख सकते हैं अच्छे से। तो आप यहाँ से अच्छे से देख सकते हैं, इस तरह से ये बीचों बीच है। इस तरह से अगर ये ऊपर हो गई तो क्या होगा, स्पीड आधी हो जाएगी, बहुत कम हो जाएगी, और बीच में स्पीड पूरी मिलेगी, आर पी एम पूरे बनेंगे। और क्या होगा कि नीचे की तरफ चला गया तब भी क्या हो जाएगी, स्पीड आधी हो जाएगी। तो ये मेन चीज़ होती है दोस्तों। तो इस कमी के कारण दोस्तों क्या होता है कि पंखा बहुत ही ज़्यादा स्लो चलता है और ज़्यादातर भाई समझ नहीं पाते, उनको लगता है कि डाटा में कोई गड़बड़ हुई है या कैपेसिटर व्यू बदल के देख लेते हैं, फिर भी पंखा धीरे चलता है। तो इसका यही कारण एक है। अगर आप रोटर की स्टेटर की सेटिंग अच्छा करोगे, उसको बीचों बीच रखोगे, फिट रखोगे, तो पंखा हमेशा अपनी वास्तविक स्पीड पे, हाई स्पीड पे, ओरिजिनल स्पीड पे चलेगा। जी हाँ दोस्तों, तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसको लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। फिर मिलेंगे किसी अन्य वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।